तो परिक्षित को शुक्दे मुनी जी कह रहे हैं राजन ध्यान करूँ ध्यान की विदी बताई गुरू जी केसे ध्यान करना चाहिए मैंने तो भी तक किया ले तो राजन जितासनों जितस्वासों जितसंगों जितेंद्रियह आसन जीतों एक इस्चिरासन पे बेठने की आदत बन जिसका तन इस्थिर होगा एक दिल उसका मन भी इस्थिर होगा इसलिए आप बड़े बड़े संत महात्माओं को जब देखोगे न उनकी फोटो भी देखोगे तो ऐसे ही बेठते हैं इस्थिर होगे कमर सीदी मेरुदंड सीदा इससे क्या तो ध्यान लगता है ध्यान में आपके भीतर की शक्तियों की खोज हो जब भीतर से आप हम सब बहुत सुखी हैं भीतर से बहुत आनंद हैं बहुत शानती हैं हम भूल गरे हैं हम सुख बाहर ढूंड रहे हैं हम सुख शानती बाहर तलास कर रहे हैं हम आनंद वाहर की वस्तूओं में व्यक्ति में पदार्थ में कपड़े में सोना चांदी में भोजन में कोई सीन सीनेरी देखने में हम सुख और आनंद को खोज रहे हैं लेकिन जिस दिन हम अपने थोड़े वीतर ही जहाक लेंगे तब पता चलेगा बसा हुआ भगवान सबके मन मंदिर में सबके मन मंदिर में सबके मन मंदिर में पसा हुआ भगवान सबके मन मंदिर में सबके मन मंदिर में सबके मन मंदिर में मंदिर में एक जगानी उससे खानी पत्त पत्ता डाली डाली रूप उसी का मूर उसी का पशुपक्षी इनसान सब के मन मन्दिर ने सब के मन मन्दिर में वसा हुआ पत्त पाल सब के मन मन्दिर में सब के मन मन्दिर में सब के मन मन्दिर में देहो खरीबो सब के मन्दिर में सब कर दो सब कर दो सारा जग्विस्तार उसी का सबको है आधार उसी का सबको है आधार उसी का जन्माए पाले सुहारे प्याप पिश्मान सबके मन मंदिर में सबके मन मंदिर में सा हुआ भगबार सबके मन मंदिर में सबके मन मंदिर में सबके मन मंदिर में जैं हो इसकी राद है सबके अंतर पन की जाने सबके अंतर शन की जाने सबके अंतर मन की जाने गली गली घर घर की जाने सब में सबका होकर रहता हो सबके मन मंदिर में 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 सब के मन मंदिर में सब के मन मंदिर में जैं है पीरा दे खूच नीच अंतर नहीं माने भाव भक्ती देखे पहचाने भाव भक्ती देखे पहचाने दोश या निर दोश भले ही करता है तल्याच सब के मन मंदिर में सब के मन मंदिर में बसा हुआ भक्ती बाद सब के मन मंदिर में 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 तो वसल भगवान की जय कैसा भाई भेलो ध्यान के द्वारा हमें पता चलेगा मैं जिस भगवान की पूजा बाहर करता हूँ वो भगवान तो मेरे भीतर भी है खास बात बता रहे हैं भाई बेनो आप जितने भी यहां पर बैठे हो अपने को कमजोर मत समझो यही सरीर में सच्चा भगवान शरीर में एसा संत कह रहे हैं जब हम एक मूर्ती में भगवान देख सकते हैं तो जो चेतन हैं जो देखता, सुनता, बोलता, चलता, खाता, पीता, सांस लेता क्या इसमें कोई भगवान नहीं कहते हैं हम विचार ही नहीं करते हैं इस बात पर हम ध्यान ही नहीं देते हैं जिन जिन ने ध्यान दिया वो भगवान बन गए जब हे भीतर बसा हुआ भगवान सब के मन मन दिर गए इसलिए रोज ध्यान करो किसका अपनी आत्मा का आत्मा सो फर्मात्मा हम भटक रहे अभी वहीर मुखी हो गए यहां आ गए यहां गए यहां गए जाओ मन नहीं है लेकिन अपने भीतर भी तो गुज़ो ध्यान क्या है भीतर गुसना भीतरी ताकत की खोज करका इसलिए रोज ध्यान में बेठा हो आँखे बंद करके जुरू बेठा हो आपको कुछ-कुछ एहसास होने लग जाए शांती से बेठा हो